सद्गुर प्यारी सासंग जी आप सभी को प्रेमरी राधा स्वामी जी सासंग जी जैसे कि आप सभी को पता है कि बाबा जी सोलन पहुँच चुके और वहाँ पे सासंग भी फर्मा चुके हैं सासंग जी देखिए सोलन का माहर बहुत ही सुन्दर था सासंगा जी सोलन में संगत लगभग तीन लाग के करीब थी और वहां का जो दृष्च था वा बहुत ही शुन्दर था सासंगा जी बहुत ही रस था गुर पहरी सासंगा जी हमारे प्यारे बाबा जी इस्टेज पर लगभग 49 या 45 के करीब आ चुके थे और बाबा जी ने सासंग में बहुत ही प्यारी प्यारे बाद समझाईए और आज की जो सासंग थे उनके बचन थे जग में गुर अंधेरा भारी गुर पहरी सासंगा जी देखिए जब भी बाबा जी जहां भी जाते हैं हमें इसा लगता है मानो हमारे परमपिता परमात्मा हमारे लिए आ गए हैं और जब हम बाबाजी को देखते हैं तो वहाँ वक्त एक थमसा जाता है और हमेशा मन में एक ही ख्याल रहता है कि यह वक्त हमेशा हमारे साथ रहे कभी भी हम यहां से नहीं जाए गुरुपय सासंग जी देखिये सोलन में संगत बहुत ही खुश थी बाबा जी के दर्शन पाकर और हमारे कुल मालिक ने सभी संगत को दर्शन देकर निहाल कर दिया और बाबा जी जब इस्टेज पर आये तो बहुत सुंदर ही सब्द पड़े जा रहे थे और बाबा जी ने आज ससंग में बहुत ही सुंदर सुंदर बाते सभी संगत को समझाई और जब ससंग कतम हुआ उसके बाद ससंगत जी एक भाई जो की ससंगी थे वो हमें मिले उन्होंने बहुत ही सुंदर एक बात सुनाई वो कहते हैं कि भाई आज मैं ससंग में आया हुआ था उस समय साम को मेरे मन में कहीं परकार के सवाल चल रहे थे उसने कहा कि जो सवाल मेरे मन में चल रहे थे उनके जवाब मुझे आज तक नहीं मिले लेकिन जैसे मैंने आज कुलमाली का ससंग सुना आप जानकर हिरान रहे जाओगे मेरे हर एक प्रिशन का जवाब मुझे मिल गया ससंगा जी उस भाई की मन में ना जाने कितने समय से वो प्रिशन चल रहे थे जो कि उसे उत्तर नहीं मिल रहे थे और लेकिन उसने कहीं सुन रखा था कि आप एक बार वहां के ससंग जरूर सुने आपको हर एक सवाल का जवाब मिल जाएगा और जिन्दगी जीने का एक रास्ता मिल जाएगा जब उस भाई ने ससंग सुने बड़े ही प्रेम से तो उसे हपने हर एक सवाल के जवाब मिल गए वह हम से कहते हैं कि भाई यह जगा एक अलग ही है ना यहाँ पे किसी से लड़ाई है ना ही किसी की कोई बुराई है और ना ही किसी को कोई छोटा है बड़ा कहता है यहां बड़ा ही प्रेइम और उसकुलमालिक की दया का महूल है यहां आने के बाद इनसान कभी भी कोई शिक्वा नहीं कर सकता ना ही कोई किसी को बुरा भला कृ सकता है यहां कुलमालिक का सच्चा दरवार है ऐसा लगता है जैसो मानो हम स्वर्ग में आ गई हैं सासंगा जी आप जानकर हिरान रहे जाओगे एसे बहुत अंगिनत से सवाल और जवाब है जो हमें आप जी को और हम को सभी को हमारे प्रशनों के जवाब ससंग में जाकर मिल जाते हैं तो यहां उस भाई की कोई ऐसी बात नहीं थी कि जो हम नहीं समझ सके क्यों क्योंकि हम भी ससंगी और आप जी भी ससंगी आप सभी के साथ भी जरूर हुआ होगा तो वहाँ यह जानकर बहुत ही खुस वा और अपने हर एक प्रशने का जवाब पाकर खुस हो गया सासंगा जी सोलन में बहुत ही शुन्दर दरश्य था उसंगत भी लगबग तीन लाके करीब आई थी और सारी संगत बाबाजी के दर्शन पाकर निहाल हो गई बहुत ही अच्छ लगा बाबाजी जब ससंग फर्मा रहे थे और स्टेज पर आए दोनों हाद जोड़कर सारी संगत को परणाम किया यहां देखका सारी संगत के आँखों में आसो आ गए थे सासंगत जी देखिए वहां कुल मालिक को दर्शन देना है वहां देकर चला जाता है लेकिन हमारे जो खौब रहते हैं उनको देखने के वहां अधूरे रहे जाते हैं क्यों क्यों क्योंकि ऐसा लगता है कि हमारे पहरे बाबाजी हमसे दूर जाये ही नहीं लेकिन हमारे मालिक हमें समझाते रहते हैं बिटा बाहर के जो दर्शन है वहां सच्चे नहीं अगर सच्चे दर्शन करना है तो हमें हर वक्त भजन शुम्रन करना है और जब भी अंदर की दर्शों होंगे तब ही हम उन्हें सच्चा के सकते हैं सासंगा जी सिक्साथ अपने मानी को राम देते हैं फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में तब तक आप जी अपना और अपनों का ध्यान रखे जी धन्यवाद अगर वीडियो पश्चन्द आया हो तो चैनल को सब्सक्राब करके बेल आइकन प्रेस करें जिससे कि बाबाजी की ऐसी अपडेट आपको मिल सके जी धन्यवाद आप जी अमरित वे लिटकर नितनेम सबजन सुमरन करते रहें माली के खुशियां प्राप्त करते रहें जी धन्यवाद